एवरीवन, उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। I am Kritika Sharma and welcome to our channel. Student, आज हम करने वाले हैं जो आपका केमिस्ट्री सेक्शन है उसका दूसरा पार्ट। जैसे कि 2016 का आपको मैंने बताया था, जो 2016 में दो बार पेपर हुआ था, तो दो दूसरी बार पेपर हुआ था, उसका हम सेकंड जो सेक्शन है वो हम आज डिस्कस करने वाले हैं। ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं आपके 2012, 2013, 2014 एंड 2016 का फर्स्ट पार्ट, और अभी लेके आई हूँ मैं केमिस्ट्री का सेकंड पार्ट। सो चलिए डिस्कस करते हैं क्लास के बारे में। सो, अब आप समझेंगे जो हम डिस्कस कर रहे हैं, मैंने यहाँ पे pictures इंक्लूड किए हैं ताकि आपको चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग अच्छे से हो पाए। तो इसके लिए मैंने इसको रिटर्न फॉर्म में भी किए हैं क्वेश्चन, तो जो रिटर्न फॉर्म में किए हैं उसका लिंक नीचे, मतलब आपको जो आपकी पीडीएफ्स हैं वो आपको मिल जाएंगी। बाकी रिटर्न फॉर्म में किया है इसलिए कि ताकि मैं pictures ऐड कर सकूं, क्योंकि क्वेश्चंस में पिक्चर ऐड नहीं होती थी। बाकी क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं बताना चाहूँगी कि हमने स्टार्ट किया है HPTET Medical का कोर्स, जिसमें कि हम आपको live classes, recording lecture, mock test, paper, question paper, सब कुछ प्रोवाइड करवाते हैं। अगर किसी को सिर्फ नोट्स चाहिए, लाइक केमिस्ट्री के ही चाहिए, किसी को बायोलॉजी के ही नोट्स चाहिए, किसी को साइकोलॉजी के ही नोट्स चाहिए, तो वो भी हमसे कांटेक्ट कर सकता है। आपको मिनिमम प्राइजेस पे हर चीज़ मिलेगी। अब मिनिमम प्राइजेस इसलिए रखे हैं क्योंकि प्राइस से हमारी वैल्यू रहती है। लोग सोचते हैं कि फ्री का है तो फ्री की, क्योंकि फ्री पे यूट्यूब पे तो सब कुछ है ही है, तो कई लोग उसकी वैल्यू नहीं करते। तो इसके लिए थोड़ा सा हमने चार्जेस रखे हैं ताकि आप परचेज़ करें और आपको उसका बेनिफिट भी हो। और हम हर चीज़ टाइम टू टाइम मॉडिफाई करते रहते हैं और वो चीज़ आपको बताते रहते हैं ताकि आपका टेस्ट क्लियर हो सके। ऑलरेडी जिन्होंने हमसे नोट्स परचेज कर रहे हैं उनके भी टेस्ट क्लियर हुए हैं इस बारी। डिटेल मैंने अभी तक डाली नहीं है अपने चैनल पे, बट मैं आपको जल्दी ही अपडेट कर दूंगी कि किन्हों किस किस ने जो नोट्स ही परचेज किए थे उनका ही क्लियर हो गया है। बाकी क्लासेस वालों का भी काफ़ी का हो गया है, मैंने मैंने अभी तक इसमें डाला नहीं है, तो जल्द ही मैं उसको अपलोड कर दूंगी। बाकी चलिए स्टार्ट करते हैं। सो केमिस्ट्री सेक्शन में मैं आपको सबसे पहले दिखाना चाहूँगी पेपर, इसलिए ताकि बिलीव बन जाए कि यही पेपर है। सो ये है केमिस्ट्री सेक्शन हमारा। तो चलिए डिस्कस करते हैं। First question is which of the following angle correspond to a sp2 hybridization. sp2 hybridization का मतलब है एक एस ऑर्बिटल पार्टिसिपेट कर रहा है और दो पी ऑर्बिटल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हो।
जैसे कि आ, ये है आपका एक एस, टू पी पार्टिसिपेट कर रहा है, ये पार्टिसिपेट नहीं करेगा। तो ये आ जाएगी एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन, जो कि आप देख सकते हैं जैसे कि S P hybridization linear structure बनता है, trigonal planar S P two benzene ring है। जैसे कि एस पी थ्री की बात करें तो इसका बनता है tetrahedral, one zero nine five point five bond angle रहता है। ट्राइगोनल बाईपिरामिडल, इसमें S P three D hybridization होती है और इसमें रहता है नाइन्टी एंड वन ट्वेंटी का बॉन्ड एंगल। फिर आता है आपका ऑक्टाहेड्रल। ऑक्टाहेड्रल की हाइब्रिडाइजेशन होती है S P three D two, जिसका बॉन्ड एंगल नाइन्टी डिग्री बनता है। देखिए हर क्वेश्चन की हम डिटेल शेयर कर रहे हैं ताकि आपको चीज़ें समझ आ सकें, क्योंकि कोई नए क्वेश्चन नहीं आते हर बारी, बस क्वेश्चन को मॉडिफाई किया जाता है हर बारी। तो हर चीज़ आपको मिले, हर चीज़ मैं आपको डिस्कस कर सकूं, क्योंकि अगर प्रीवियस ईयर पेपर ही आप डिस्कस करते हैं तो आपके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन कवर होते हैं। कम से कम थ्री टू फोर थाउजेंड आपके केमिस्ट्री के क्वेश्चन कवर हो जाएंगे अगर आप प्रीवियस ईयर ही पेपर, अगर हमारी पूरी सीरीज़ देख लेते हो तो, क्योंकि हमने पूरा पूरा एक्सप्लेन किया है जो कि आपको बेनिफिट देगी। सो, इसमें बॉन्ड एंगल 120 डिग्री। चलिए ये हाइब्रिडाइजेशन का है, ये भी आप देख सकते हैं concept. Next is arrange the following, मतलब सीक्वेंस वाइज लगाना है। हाइड्रोजन हैलाइड, मतलब हाइड्रोजन के साथ जो हैलाइड्स बॉन्ड बना रहे हैं, हैलाइड्स जो हैं मतलब हेलो हाइड्रोजन के साथ जब बॉन्ड बनाता है हैलाइड्स, मतलब हेलोजन बॉन्ड बनाते हैं तो उसे हम हैलाइड्स बोलते हैं। और हेलोजन आते हैं आपके ग्रुप 17, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, ये आगे। अब decreasing reactivity with propene, propene के साथ इनमें से किसकी रिएक्टिविटी डिक्रीज हो रही है वो चीज़ हम डिस्कस करने वाले हैं। सो, आप, मैं बताना चाहूँगी इससे पहले कि डाउन द ग्रुप, आप पीरियोडिक टेबल देखिए, डाउन द ग्रुप साइज बढ़ता है। साइज बढ़ने की वजह से आ, क्या होता है, वो जल्दी टूटते हैं। तो इसमें हम बात करेंगे जल्दी टूटते हैं और जल्दी जल्दी फटाफट किसी और के साथ बॉन्ड बनाते हैं। सो, इसमें हमें और जो ऊपर वाले होते हैं हाइड्रोजन, फ्लोरीन बहुत कम रिएक्टिव होता है, क्योंकि फ्लोरीन इसलिए रिएक्टिव कम होता है क्योंकि इसका साइज़ छोटा होता है। सो, अगर डिक्रीजिंग की बात करें तो डिक्रीजिंग में आता है आपका H I H C L, H sorry H B R H C L, यानी ऑप्शन सी। डिक्रीजिंग ऑर्डर में हमने अरेंज करना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, Which of the following property of water can we use to explain the spherical shape of a raindrop? देखो, पानी की बूंद गोल होती है, ये स्फेरिकल शेप, ये कंसेप्ट सरफेस टेंशन के फिनोमिना से एक्सप्लेन किया जाता है। ये बोलता है फोर्स होती है, कोहेसिव फोर्स होती है, एडेसिव फोर्स होती है, एक उसके खुद के साथ, एक उसके किसी और मॉलिक्यूल के साथ। तो इसके यूनिट बनते हैं न्यूटन पर मीटर। विस्कोसिटी होती है जैसे कि किसी चीज़ को आप फ्लो करवा रहे हो तो कौन फास्ट फ्लो कर रहा है, जैसे कि आप जैसे हनी एंड पानी दोनों को मैं ऊपर से नीचे गिराऊं तो कौन जल्दी पहुँचे, नीचे पहुंचेगा, यानी उसकी विस्कोसिटी कम है। अ, इसके यूनिट होते हैं poise and pascal per second. Pressure कि वॉल पे जैसे कि कितनी मतलब जोर है, ताकत है वो लगा रहे हैं, वो आ गया प्रेशर। प्रेशर के यूनिट होते हैं pascal, newton per metre square. ये आ गया। चलिए next, enthalpy of a sublimation. Sublimation एक प्रोसेस है। Enthalpy of sublimation of a substance is equal to, तो देखते हैं, देखिए मैटर की थ्री स्टेट्स जो कॉमनली एग्जिस्ट करते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस। सॉलिड से जब डायरेक्टली गैस बन जाती है कोई चीज़, लाइक कपूर, नैप्थलीन बॉल्स, तो उन्हें हम कंसीडर करते हैं सब, उसको हम बोलते हैं सब्लिमेशन प्रोसेस, राइट। बाकी और प्रोसेस देखो, जैसे लिक्विड टू सॉलिड बनता है freezing, solid to liquid melting, liquid to gas evaporation, gas to, uh, liquid condensation. Like इसको समझ सकते हैं, जैसे आपने हॉट वाटर लिया, ऊपर आपने ढक्कन लगा दिया, इस ढक्कन पे बूंदें बन जाती हैं, ये प्रोसेस है कंडेंसेशन। तो हमसे पूछा है सब्लिमेशन, तो ये देखो सॉलिड से पहले गैस बनता है, गैस के बाद आपका लिक्विड बनता है। तो पहले तो वो सॉलिड से लिक्विड बन रहा है, फ्यूज़न हो रही है, उसके बाद वेपोराइजेशन हो रही है। तो यहाँ पे दो प्रोसेस साथ में चलते हैं, फ्यूज़न मतलब पिघलना, वेपोराइजेशन मतलब उड़ना। तो मतलब वही है, दोनों प्रोसेस एक साथ होते हैं तभी तो ये हो रहा है। फिर next is which of the following is Lewis acid. कौन सा लुईस एसिड है? तो समझेंगे पहले लुईस एसिड, लुईस के मुताबिक एसिड वो होते हैं जो लोन पेयर होते हैं, मेटल कैटायंस होते हैं, उनमें पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रोफाइल्स होते हैं, प्रोटॉन होता है, मतलब सब वैसे एसिड डोनेट करते हैं, इसमें ही एक एसिड होता है जो एक्सेप्ट करता है। तो कैटायनिक स्पेशल आयंस होते हैं, इलेक्ट्रॉन पुअर पाई सिस्टम रहता है। उसके अपोजिट लोन पेयर डोनर होते हैं, ब्राउन्स्टेड बेस होता है, मतलब नेगेटिव चार्ज होते हैं, आप ये सब बोल सकते हो, न्यूक्लियोफाइल होते हैं, लीगेंड्स होते हैं, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है।
तो इसमें से देखो A L C L three है जो वो लुईस बेस एसिड एक्ट करता है। इस पिक्चर को माइंड में रखिएगा क्योंकि इससे कोई भी क्वेश्चन आ सकता है कि कौन एसिड एक्ट करता है, कौन बेस एक्ट करता है। Next is dry ices. Dry ice क्या है? तो ड्राई आइस इतनी बार क्वेश्चन आए, किसी का गलत नहीं होना चाहिए। Solid carbon dioxide. Next is boric acid. Boric acid is an acid because the molecule. Boric acid को एसिड क्यों बोला जाता है? देखो ये है बोरिक एसिड का formula, B O H three, O H का twice thrice. So boric acid वो हैं जो accept O H from the water release proton. तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन देखेंगे कौन सा करेक्ट बन जाता है। तो यहाँ पे करेक्ट बन जाता है हमारा option C. Right, next question is IUPAC name for. देखो आईयूपीएसी नेम जब भी कंसीडर करते हैं तो याद रखना हम फंक्शनल ग्रुप को पहले कंसीडर करते हैं। तो क्लोरीन, ठीक है। अब फंक्शनल ग्रुप में भी सेकंड नंबर पे देंगे हम आपका नाम जो कि आपका आता है मिथाइल ग्रुप, फिर नाइट्रो ग्रुप। ये ना सीक्वेंस वाइज रहता है। अब एकदम मैं पूरी डिटेल तो नहीं बता सकती बट थोड़ा सा ज़रूर एक्सप्लेन कर सकती हूँ। लाइक फंक्शनल ग्रुप जहाँ से स्टार्ट होता है वहाँ से हम करेंगे नाम, फिर हम कंसीडर करेंगे दूसरा जो मिथाइल इथाइल ग्रुप लगे होते हैं, फिर हम नाइट्रो ग्रुप को कंसीडर करेंगे। तो यहाँ पे फॉर्मूला बनता है one chloro four methyl two nitrobenzene, यानी option B is the correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अब फ़ारेनहाइट स्केल दिया है वैल्यू, इसको सेल्सियस में बदलना है। तो इसका फॉर्मूला होता है फाइव अपॉन नाइन। अब जो वैल्यू आपकी इस फ़ारेनहाइट में दी है टू हंड्रेड माइनस, अब फ़ारेनहाइट की वैल्यू कितनी होती है थर्टी टू, क्योंकि सेल्सियस स्केल ज़ीरो से स्टार्ट होता है और फ़ारेनहाइट थर्टी टू से। तो इन सबको इसको सॉल्व करेंगे, पहले ये सॉल्व करेंगे फिर इस पे जाएंगे। तो फाइव अपॉन नाइन इंटू ये आ जाएगा वन सिक्सटी एट, तो इसको कट कटा के ऑप्शन आ जाता है ninety three point three degree Celsius. कीजिएगा खुद सॉल्व, ठीक है। तो चलिए next, orbital angular momentum define as. देखो जो आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं, जैसे कि ये मतलब एटम है, एटम में हर चीज़ सीक्वेंस वाइज अरेंज है, ऐसे शेल्स बने हैं, शेल में भी हर चीज़ अरेंज है। तो जो एंगुलर क्वांटम नंबर है, जो देखो पहले आता है सेल जो कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बताता है, फिर होते हैं इसकी डिवीज़न कितनी है, मतलब फर्स्ट सेल की कोई डिवीज़न नहीं, सेकंड की दो, थर्ड की तीन। तो ये बताता है हमारा एजीमुथल क्वांटम नंबर, जैसे कि division S P D F.
मैग्नेटिक क्वांटम नंबर बताता है कि एस में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, लाइक ज़ीरो है तो नेगेटिव वैल्यूज रहे, मतलब एक दो इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे। और स्पिन क्वांटम नंबर बताता है no two electron have the same property, दोनों अपोजिटली साइन होते हैं तो कोई भी दो इलेक्ट्रॉन की प्रॉपर्टी सेम नहीं होती। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर का सिंबल है एन, एजीमुथल का एल, मैग्नेटिक का एम एल एंड स्पिन का एम एस। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा एंगुलर क्वांटम नंबर बोला है, यानी azimuthal quantum number angular quantum number को शो करता है, तो इसका आंसर आ जाएगा A. Next question is the element in which electron are progressively filled in forever orbital are called. Four F, sorry four F आना था, four F orbital. Four F में जब इलेक्ट्रॉन फिल होते हैं वो आता है लैंथेनॉइड, राइट। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। श्योर, देखो हैलोजन ग्रुप सेवनटीन आता है। ट्रांजिशन को हम ग्रुप किसको बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट को ट्रांजिशन हम बोलते हैं ग्रुप जो आता है आपका डी ब्लॉक को। डी ब्लॉक के सारे एलिमेंट ट्रांजिशन होते हैं, तो उसमें ही बाद में फील होता है आपका, तो इसलिए हम इसको लैंथेनॉइड बोलेंगे, फोर एफ। और फाइव एफ फिर लैंथेनॉइड, फिर एक्टिनॉइड में फील होता है। Next is which of the following substance is a hydrogen bond strong, किसका होता है? देखिए डाउन द ग्रुप साइज, जैसे कि आपको बताया गया था, साइज बढ़ता है, साइज बढ़ने के साथ साथ उसमें क्या होता है, रिएक्टिविटी बढ़ जाती है, तो डाउन द ग्रुप साइज तो नहीं होगा, तो एच टू ओ वो पहले आता है सबसे। देखो ऑक्सीजन, सल्फर, क्लोरीन इससे नीचे, आयोडीन उससे भी नीचे, तो ऑक्सीजन का बॉन्ड ज़्यादा होगा क्योंकि डाउन द ग्रुप साइज बढ़ता है, बॉन्ड कम होता है। फिर आता है dead burn plaster of Paris is, dead plaster of Paris होता है carbon dioxide and water molecule. तो डेड बर्न्ट होता है जिसमें कि होता ही नहीं है कुछ भी नहीं, मतलब वाटर होगा ही नहीं, डेड हो चुका है, तो copper sulphate, option A is the correct. Next is hydrogen peroxide is, hydrogen peroxide का नेचर कैसा होता है? देखिए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो होते हैं, देखो ऑक्सीडेशन होती है addition of oxygen, oxidising agent वो जो ऑक्सीजन देते हैं यानी अपोजिट एक्ट करते हैं जहाँ पे ऑक्सीडेशन होती है, और रिडक्शन होती है एडिशन ऑफ ए हाइड्रोजन, और जो देते हैं हाइड्रोजन वो रिड्यूसिंग एजेंट आते हैं। Hydrogen peroxide H two O two, तो ये हाइड्रोजन भी दे सकता है, ऑक्सीजन भी दे सकता है, ले भी सकता है, तो ये both oxidising agent and reducing agent both act करता है, right. Next is equinine, equinoline is, equinoline है क्या एक?
देखो आर्टिफिशियल स्वीटनर वो होते हैं, आजकल बोला जाता है ना कि वो पैकिंग वाली मिठाई या नम, वो चीज़ें ना खाओ, क्योंकि उसमें ना पैकिंग वाली चीज़ों में ना आर्टिफिशियल तरीके से डाली जाती है चीज़ें जो हार्मफुल होती हैं हेल्थ के लिए, क्योंकि उसमें एक क्वांटिटी होती है, इतना ही स्वीटनर डालना चाहिए, इतना कलर डालना चाहिए, पर लोग आजकल ज़्यादा डाल देते हैं क्योंकि ऑब्वियसली दिखेगा अच्छा तो लेंगे लोग, तो आर्टिफिशियल स्वीटनर अच्छे नहीं होते। फिर आते हैं ट्रांसकुलाइज़र। ट्रांसकुलाइज़र आता है जो पेन रिलीफ करते हैं, लाइक, लाइक ये हमें रिलैक्सिंग देते हैं। एंटी हिस्टामिन एलर्जी के लिए मदद करते हैं। सो इक्विलिन एक टाइप का ट्रांसकुलाइज़र है। एंटी हिस्टामिन जो एलर्जी की प्रॉब्लम होती है ना उसके लिए दिया जाता है। एंटी फर्टिलिटी ड्रग, जब किसी जैसे कि प्रेगनेंसी को रोकने के लिए एंटी फर्टिलिटी ड्रग दिए जाते हैं। Next question is which of the following not a green house gas. अब ये क्वेश्चन तो अब 2012 से लेके 16 तक डबल बार हर बार रिपीट हुआ है। तो which of the following not a green house gas, कौन सी नहीं है? देखो वाटर वेपर के बिना तो होगा ही नहीं, मीथेन भी है, ओजोन भी है, कार्बन मोनोक्साइड नहीं है। Next is Hofmann bromide degradation. Hofmann bromide degradation reaction is shown by, किसके द्वारा शो होता है? तो याद रखिएगा हॉफमैन रीअरेंजमेंट शो होती है तो बेंजामाइन मतलब बेंजीन, तभी तो एराइल ग्रुप लगा है एक, तो उसके बाद C O N H two benzyl amide से एनिलिन बनता है और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है, aniline and carbon dioxide release होती है। सो देखेंगे ये फॉर्मूला है ए आर मतलब aryl group C O N H two. तो चलिए देखते हैं इनमें से कौन सा करेक्ट है। इनमें से करेक्ट है B, A R C O N H two. So next question की तरफ बढ़ते हैं। Role of catalyst is to change. Role of catalyst क्या होता है, कैटलिस्ट का रोल क्या है? तो कैटलिस्ट का रोल होता है, जैसे कि दो दोस्त है ना, दोनों दोस्तों में होगी है लड़ाई बड़ी खतरनाक वाली, तो वो तो बात नहीं कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, तो उन दोनों को मिलाने के लिए उनका थर्ड दोस्त आता है और उनकी दोस्ती कराता है। जब वो दोस्ती करा देता है तो वो अच्छे से बात करते हैं, अच्छा रिलेशनशिप बनता है, यानी इंक्रीज़ करता है ये रिएक्शन को। ऐसे वो एक नहीं दस दिनों बाद बात करते, अब उसमें हेल्प की उसके दोस्त ने तो उन्होंने एकदम बात कर ली, तो कैटलिस्ट मदद करता है एनर्जी मतलब रेट ऑफ रिएक्शन को फास्ट करने के लिए, यानी activation energy of a reaction को फास्ट करने के लिए।
अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन सेम ही है, तब भी तो मैंने सोचा वहीं करवाती हूँ। तो question is a activation energy of a chemical reaction can be determined by, किसके द्वारा डिटरमाइन किया जाता है, देखेंगे। देखिए ये है रिएक्टेंट, रिएक्टेंट से बन रहा है आपका प्रोडक्ट। अगर इसमें प्रेजेंस ऑफ एंजाइम या कैटालिस्ट रोल होता है तो प्रोडक्ट देखो यहीं तक गया तो जल्दी बन गया ना, अब दूर जाएगा, जितनी ज़्यादा एक्टिवेशन ज़्यादा होगी उतना रेट स्लो होगा, क्योंकि जितने ऊपर जाएगा उतना टाइम लगेगा ना नीचे उतरने को भी, और जितना फास्ट उतना फास्ट हो जाएगा। तो एक्टिवेशन डिटरमाइन करेगा rate constant at two temperature. Option B is the correct. Next is freshly prepare precipitate sometime gets converted to colloidal solution. जो फ्रेशली प्रिपेयर प्रेसिपिटेट होते हैं, जैसे कोई सॉल्यूशन है उसमें आप बाउंड्रीज देख पा रहे हो, मतलब वो घुला नहीं है अच्छे से, कन्वर्टेड कोलाइडल सॉल्यूशन बाय किसके थ्रू वो कोलाइडल सॉल्यूशन में चेंज हो जाते हैं, तो वो चेंज होता है, हो जाते हैं पेप्टाइजेशन की वजह से। देखो डिफ्यूज़न का मतलब है हायर कंसंट्रेशन टू लोअर जाना, इलेक्ट्रोलिसिस का मतलब है ये इलेक्ट्रिकल कंसेप्ट यूज़ होता है, कोगुलेशन आता है ब्लड क्लॉट फॉर्म में, क्लॉट से बन जाना। अब ये केमिकल में भी यूज़ होता है, लिविंग लाइफ में भी एग्जिस्ट करती हैं ये चीज़ें। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़। Next question is an electrochemical cell behave like an electrolytic cell. कब electrochemical cell electrolytic cell behave करता है? इलेक्ट्रोकेमिकल सेल वो सेल्स होते हैं जो केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। तो ये कंडीशन होगी जब ई ई एक्स ग्रेटर होगा ई सेल से, तब इलेक्ट्रोकेमिकल इलेक्ट्रोलिटिक सेल का बिहेव करेगा। तो option C is the correct. देखो ये है इलेक्ट्रोकेमिकल सेल जिसमें कि एक साइड सॉल्यूशन डाला जाता है, एक साइड एनोड होता है, एक साइड कैथोड होता है, और यहाँ पे आपका अगर अगर सॉल्यूशन फिल होता है जो कि बैलेंस बनाता है चीज़ों को। चलिए next, while a charging the lead storage battery, जब आप चार्ज करेंगे लेड स्टोरेज बैटरी को तो क्या होगा? लेड जो सल्फेट होगा एनोड रिड्यूस हो जाएगा लेड में। लेड स्टोरेज बैटरी यूज़ होती हैं अलग अलग जगह पे जहाँ पे एनोड लेड में बदल जाएगा और ये वर्क करेगी फिर। Next is which of the following is an amorphous solid. Amorphous एक होते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड, एक होते हैं एमॉर्फस सॉलिड। जो आपके क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं वो लॉन्ग रेंज ऑर्डर आते हैं, और एमॉर्फस सॉलिड आते हैं आपके जो शॉर्ट रेंज ऑर्डर हैं, लाइक क्वार्ट्स। क्वार्ट्स का फॉर्मूला आता है S I O two. ये long range short range order है, मतलब इनकी वैल्यू थोड़ी थोड़ी देर बाद चेंज होती रहती है, जबकि लॉन्ग रेंज ऑर्डर एक सीक्वेंस में चलता है, स्ट्रॉन्ग होता है कंपेयर टू एमॉर्फस सॉलिड से। प्सीडो सॉलिड भी हम इसका नाम देते हैं।
चलिए फिर next question is cation are present in interstitial site. दो कंडीशंस हैं, जब कैटायन है आपके वो इंटरस्टिशियल, जैसे कि यहाँ से कैटायन किसी और पोजीशन में चला जाता है, तो वो कौन सा डिफेक्ट है? देखो दो डिफेक्ट मेन आते हैं, एक जिसमें कैटायन और एनायन दोनों मिस होते हैं, और एक में होता है कैटायन मिस होता है और किसी और जगह अपनी जगह ले लेता है। तो ये है आपका डिफेक्ट फ्रेंकल डिफेक्ट, जो कहीं और जगह ले जाता है, वैलेंसी डिफेक्ट इसको बोलते हैं। और डेंसिटी चेंज नहीं होती, क्योंकि अब डेंसिटी चेंज तब होगी जब उसे निकाल ही देंगे पूरे, तो इसमें निकालते तो है नहीं है, बस वहीं पे कहीं और जाके जगह ले लेता है। और ये तब होगा, उस कंडीशन में होता है जब कैटायन और एनायन का साइज वेरी करता है। और स्कॉटी डिफेक्ट जब कैटायन और एनायन का साइज सेम होता है, दोनों इकट्ठे निकलते हैं, तो डेंसिटी ऑलवेज भी की लेस होगी, क्योंकि दो चीज़ें साथ में निकल रही हैं। सो, इसका आंसर आ जाता है आपका Frenkel defect. Metal deficient defect का मतलब है मेटल की कमी या नॉन मेटल का एक्स्ट्रा होना। तो इस तरीके से दोनों को रिलेट कर सकते हो आप। Next is correct IUPAC name. P T N H three का ट्वाइस सी एल टू, यानी पी टी के साथ एन एच टू लगा है, ठीक है, और उसी के साथ सी एल लगे हैं दो, तो ये है डाई एमीन। देखो हम अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर करेंगे तो डाई एमीन डाइक्लोरो प्लैटिनम टू, तो टू वाला ऑप्शन यहाँ पे है नहीं है, बट दो तो फोर वाले ही हैं, बट इसमें वैल्यू चेंज है तो हम फर्स्ट वाले को इसमें करेक्ट कर देंगे क्योंकि ये टू आना था यहाँ पे। Next is which of the following oxidation stage is common for all lanthanoids. देखो डी ब्लॉक में फिल होते हैं, दो पीरियड तो नॉर्मल फिल होते हैं, थर्ड पीरियड में क्या होता है, फोर एफ बाद में फिल होता है, तो वो जो होता है लेंथेनॉइड उसमें जो ऑक्सीडेशन स्टेट मतलब उसकी बैलेंसी, पहले हम बैलेंसी वर्ड यूज़ करते थे, अब हम डायरेक्टली इसका वर्ड यूज़ करते हैं। आ, क्या वर्ड यूज़ करते हैं, क्या बताया मैंने आपको, ऑक्सीडेशन स्टेट। तो नॉर्मल जो मैक्सिमम सभी की होती है वो होती है प्लस थ्री, राइट। चलिए फिर नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। Total number of a non metal in periodic table. अब आपको मालूम है पीरियोडिक टेबल में मेटल भी एग्जिस्ट करते हैं, नॉन मेटल भी एग्जिस्ट करते हैं। तो मेटल का नंबर तो ज़्यादा है, सेमी मेटल्स भी होते हैं, नॉन मेटल ना लस्टर्स होते हैं ना इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, मेनली गैसेस जो हैं वो इसके अंदर आती हैं। तो टोटल आपकी आती हैं ट्वेंटी टू। इसका नंबर थोड़ा सा वेरी रहता है, हर जगह देखोगे आप तो गूगल पे कभी कुछ शो होगा कभी कुछ होगा, तो एग्जैक्ट याद रखना ट्वेंटी टू।
Next is maximum covalency of nitrogen. Nitrogen की मैक्सिमम कोवलेंसी कितनी होती है? तो नाइट्रोजन आपको पता है ग्रुप 15 में आता है, तो इसकी मैक्सिमम वैलेंसी 4 होती है। तो वैसे तो इसका देखा जाए तो इसके 5 आते हैं, पर डी ऑर्बिटल इसमें फिल नहीं होता है, जिसकी वजह से इसकी कोवलेंसी 4 होती है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती है। नेक्स्ट, और इस ग्रुप को क्या बोलते हैं? नाइट्रोजन ग्रुप को, नाइट्रोजन ग्रुप को हम नाम से जानते हैं आपके पनिकोजेंस। ग्रुप आप 16 को हम किस नेम से जानते हैं ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। अगर आप इस, आपको इस वीडियो का थोड़ा भी फ़ायदा होगा तो आप रिप्लाई ज़रूर करेंगे, और क्योंकि ये अंडरस्टैंडिंग पे मैटर करता है तो अगर आपको नॉलेज होगी तो आप नीचे टाइप कर दीजिए, आंसर कर दीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Cannizzaro reaction is not given by. Cannizzaro reaction किसके थ्रू नहीं दिया जाता? सो, याद रखिएगा कैनिजारो रिएक्शन के लिए बेंजीन रिंग हो तब भी पॉसिबल है, एल ये ग्रुप हो तब भी पॉसिबल है फॉर्मल्डिहाइड, बट ये इस ग्रुप में पॉसिबल नहीं है। C S three C H O इसमें ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। देख सकते हैं कैनिजारो रिएक्शन में हम मेनली क्या क्या बन रहा है। इसमें एल्डिहाइड लिया, एल्डिहाइड से हाइड्रेट आयन बना, हाइड्रेट से आपका अल्कोहल बना, अल्कोहल को अगर हमने आगे बढ़ाना है तो कार्बोक्सिलेट एनायन करेंगे तो कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा। तो ये आता है। चलिए next, colligative property depend upon. Colligative property वो प्रॉपर्टीज होती है जो जब आप सॉल्यूशन बना रहे हैं ना तो सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन ले रहे हैं, तो सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन में जो चेंज आता है वो आती है आपकी कॉलीगेटिव प्रॉपर्टी। ठीक है, याद रखिएगा कॉलीगेटिव प्रॉपर्टी वो जब आप सॉल्यूट की कंसंट्रेशन डाल रहे हो किस सॉल्यूशन में, उसकी वजह से जो चेंज आता है वो आता है कॉलीगेटिव प्रॉपर्टी। तो ये चीज़ है। बाकी जैसे कि अब हम माना कोई, माना मैं आइसक्रीम बना रही हूँ लाइक, तो उसमें मैं अगर सिंपल दूध पानी और उसमें मैं डालूँ शुगर सॉल्यूशन तो वो जल्दी बन जाएगी। दूध डालूँगी, दूध के साथ और चीज़ें डालूँगी तो वो लेट बनेगी। तो जितना अपना सॉल्यूट पार्टिकल एक्स्ट्रा डाले जा रहे हो डाले जा रहे हो उतनी ज़्यादा उसकी जो प्रॉपर्टी है वो वेरिएशन आएगी। बॉयल करने में भी, फ्रीज़ करने में भी, मूवमेंट में भी, हर चीज़ में। तो वो है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी जो सॉल्यूट की कंसंट्रेशन की वजह से चेंज होती है।
सो, ये था आज की क्लास के बारे में, जिसमें कि हमने थर्टी क्वेश्चन जो केमिस्ट्री के थे तो सोलह का सेकेंड पेपर वो डिस्कस किया। बाकी आपका फर्स्ट पेपर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पीडीएफ आपको Telegram चैनल पे मिल जाएंगी, वहाँ पे आप देख सकते हैं। बाकी बात करें तो हमारे चैनल पे आपको लाइव क्लासेस, रिकॉर्डिंग लेक्चर, आपको मॉक टेस्ट, डिस्कशन सेशन हमारा अलग होता है, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड होती हैं। सो अगर किसी को परचेज़ करना है तो परचेज़ कर सकता है, किसी को सिर्फ रिकॉर्डिंग देखनी है तब भी बोल सकते हैं, किसी को टेस्ट चाहिए तब भी बोल सकते हैं, किसी को सिर्फ नोट्स चाहिए तो भी वो हमें बता सकते हैं, हम डेफिनेट ही उसके लिए सब चीज़ें प्रोवाइड करवाएंगे। सो चलिए मिलते हैं कल, मतलब नेक्स्ट क्लास में। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा।
चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thanks for watching.